बिहार थाना क्षेत्र के महल पर बिचली गली मोहला में गुरुवार को एक व्यवसाई के बंद घर का ताला तोड़ कर चोरों ने 50 लाख रुपे के गहने और 70,000 रुपे नगत चुरा लिये। पेडित व्यवसाई सूर्यकांत सिन्हा ने बताया कि हम लोग यहां नहीं थे। रविवार को घर में ताला लगा कर वे बाहर चले गए थे। गुरुवार को जब वे वापस लोटे तो उन्हें घर का ताला तूटा हुआ मिला। घर के अंदर जाकर उन्होंने देखा कि कमरे का ताला भी तूटा हुआ है और अलमारी से 50 लाक रुपए के गहने और 70,000 रुपए नगद गायब हैं। उन्होंने बताया कि पूरी घटना को प्लानिंग के साथ अंजाम दिया गया है। सूर्यकांत सिन्हा ने घटना की सूचना पुलिस को दी है। पुलिस ने मौके प पहचान करने का प्रयास किया जा रहा है। चार रूम है, हाल है, सब खली फुजा भी तर्कर नहीं तूटा हुआ ताला, हाँ पैसा एक ही जगह रहा हुआ हूआ। जब कसा प्ली का जवड़ तोटल गुतनी का जवड़ मा का जवड़ सब का था। रहते हैं। अलग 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 लगवार में था लगे हम लोग सब हुआ जोड़न वहाँ हैं कोई जानले कर आहां यहाँ जहाँ रॉपार मीं ऩा। सब कुछ मिला जुना के चाहिए और कैस करीब करीब साथ सतर अजार रुपय था अब हाँ कोई फालतू समान नहीं लेगा सुरीब जेवर और कैसी लिया है अगल बगल के बिना तो कुछ होज नहीं सकता है कि जिस हिसाब से वो किया है एक रूम है पूजा घरे वो जहां रात को जाकर देखिए को पूरे को पूरे खांगाल दिया है वह अगला कंफर्म है कि यहां समान है और कि समान निकाला है हम यहां नहीं थे संडे को हम गया थे गया और आज हम जब डाई बजे पोँचे हैं मेरा में गेट का तला तुटा हुआ था खुला हुआ था सिर्फ पचास लाख रुपया का जेवर्थ है हमारा लेकिन इतना प्लानिंग से किया है तो कोई जान घर के बारे में जानता ही है कैस ज्यादा नहीं है 60-70,000 रुपया है जेवर लगोग 50 लाग का है